अस्सलाम वालेकुम I hope you are doing great. So आज हम आपको बताएंगे विंटर में अगर आपकी एड़ियाँ फट चुकी हैं तो आपने उसकी कैसे घर में बैठे हुए केयर करनी है, जो कि बहुत ही सिंपल सी रेमेडी है। आपने इसको बना करके स्टोर करना है, एक महीने के लिए आपने स्टोर कर लिया, डेली आपने नाइट में इसको यूज़ करना है और सुबह में सिंपल वाटर से अपने पैर वॉश करना है। तो स्टार्ट करते हैं, क्या क्या चीज़ें हमें ज़रूरत होंगी तो आप आपको इस video में हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम यूज़ करेंगे इसमें एलोवेरा जेल, वो भी मार्केट का, ठीक है, क्योंकि हमें इसको स्टोर करना है तो हम मार्केट वाला एलोवेरा जेल यूज़ करेंगे, ठीक है। क्वांटिटी आप अपने हिसाब से बनाओगे, मैं अपने एक महीने की क्वांटिटी बनाना चाह रही हूँ तो आप रेशो जो है मेरा एक महीने वाला है, ठीक है। सबका रेशो बिल्कुल सेम होना चाहिए, क्वांटिटी सबकी सेम होनी चाहिए, ठीक है। हमने सबसे पहले यूज़ किया एलोवेरा जेल टू स्कूप। आपको पता है कि एलोवेरा जेल के कितने बेनिफिट्स हैं, हेयर के लिए, स्किन के लिए बहुत ही सॉफ्ट एंड मुलायम रखता है। सेकंड हमने इसमें यूज़ करना है वैसलिन। वैसलिन के आपको पता है बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं विंटर में, तो हमारे वैसलिन मॉइस्चराइज़ रखती है हमारे स्किन को, डैमेज होने से बचाती है। आपकी एड़ियाँ जो है इससे बिल्कुल सॉफ्ट एंड मुलायम हो जाएंगी। तो आपने वैसलिन का लाजमी यूज़ करना है। टू स्कूप हमने वैसलिन लिया। उसके बाद हमने इसमें इंक्लूड करना है ग्रिसलिंग। ग्रिसलिंग के भी हमने टू स्कूप लिए हैं। ग्रिसलिंग के भी आपको फ़ायदे बहुत ही अच्छे तरीके से पता है, वो भी हमारी स्किन को बहुत ही सॉफ्ट करने में मदद करता है और हमारी स्किन को बहुत ही अच्छे तरीके से मेंटेन रखता है। इसके काफ़ी डिटेल्स में अगर आप जाओगे बहुत ही अच्छे फ़ायदे हैं ग्रिसलिंग के, ठीक है। मैं शॉर्ट शॉर्ट बता रही हूँ आप लोग को। इसके बाद हमने इसमें इंक्लूड करना है मस्टर्ड ऑयल, जो कि सरसों का तेल है। इसके दो स्कूप हम लेंगे और इन चारों चीज़ों को बहुत अच्छी तरीके से मिक्स करके आप किसी भी कंटेनर में शिफ्ट कर लें और आप इसको डेली यूज़ करें। दिन में भी लगाना चाहें थोड़ा बहुत लगा के मॉइस्चराइज़ करके अपने स्किन पे, और सॉक्स पहन लें, इससे आपके जो है एड़ियाँ ख़राब नहीं होंगी, बहुत सॉफ्ट से रहेंगे पैर, बिल्कुल मेंटेन। और अगर आप चाहो तो इसको रात में लगा लें, ओवरनाइट लगा के आपने छोड़ देना है। सुबह सिंपल वाटर से आपने अपने पैरों को वॉश करना है, ठीक है। आपने डेली इसको यूज़ करना है और आपको ख़ुद विद इन अ वीक आपको इसके बेनिफिट्स मिलेंगे। कितने पैर आपके जो है वो शाइनी, सॉफ्ट एंड मुलायम हो जाएंगे और आपको इतनी पेडिक्योर की भी ज़रूरत नहीं होगी, नीड नहीं होगी, क्योंकि आप खुद ही घर में अपनी केयर कर सकते हो ईज़िली। और बहुत सिंपल सी रेमेडी बनानी है आपने। और चारों इंग्रेडिएंट्स जो है इसमें जो यूज़ हुए हैं वो आपके घर में ही अवेलेबल हैं, आपने कुछ मार्केट से नहीं ख़रीदना है। बहुत से लोग मुझसे पूछते भी हैं कि हम विंटर में कैसे अपने पैरों की केयर करें, तो बहुत ही सिंपल तरीका है, आपने इसको बना के स्टोर करना है और आपने इसको डेली यूज़ करना है। मैं आपको यूज़ करने का तरीक़ेकार भी बताऊंगी कि किस तरीके से आपने अपने पैरों पे लगाना है इसे, और बहुत ही अच्छी रेमेडी है, आपने ख़ुद ट्राई करना है। विद इन अ वीक आपको रिज़ल्ट्स मिलेंगे और इतने अच्छे पैर हो जाते हैं, मैं आपको बता नहीं सकती।
तो आपने इसको बना के यूज़ करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनके भी पैर जो है बहुत ही अच्छे से मेंटेन रहें, एड़ियाँ जो है उनकी भी ना फटें सर्दियों में। ये जो है इस तरीके से आप थोड़ी सी क्वांटिटी आपने लेनी है और अपने पैरों पे लगाना है। इससे जो है आप खुद ही ना जब आप लगा रहे होगे आपको फ़ील आ रहा होगा कि कितने पैर जो है आपके सॉफ्ट होने लगे और बिल्कुल नहीं फटेंगे सर्दियों में पैर। आपने डेली इसको यूज़ करना है अपने पैरों पे। अगर थोड़ा सा बहुत अगर आप अपने हाथों पे भी लगाना चाहो, लेकिन ये है एड़ियों के लिए ख़ास तौर पे, ठीक है। तो आपने इसको अपने एड़ियों पे लगाना है अच्छी तरीके से और इसके बाद आपने सॉक्स पहन लेने। तो आपने मुझे ज़रूर बताना है कि आपको ये रेमेडी कैसी लगी और आपने यूज़ करके देखा तो आपके इस, इसके क्या बेनिफिट्स मिले आपको, ठीक है। तो आई होप अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो like, share and subscribe my channel. Bell icon नहीं भूलिएगा, उसको प्रेस कीजिएगा जिससे मेरी लेटेस्ट वीडियो आप तक पहुंचे और आप उनसे फ़ायदा उठा सकें। अल्लाह हाफिज़।